नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि Vivo v23 Pro है या फिर Vivo V23 है या फिर 20 Pro है, आप किस तरह से सिम इंसर्ट करके नेटवर्क की सेटिंग कर सकते हैं। तो आपके मोबाइल में जहां भी आपको सिम इजेक्टर दिखता है, आप सिम ट्रे को निकाल लेंगे। सिम ट्रे को निकालने के बाद आपको सिम प्लेस करना है और आपके मोबाइल में दो सिम लगता है। जैसे आप चाहो तो ये सिम टू होता है और इधर सिम वन होता है, तो आप इस तरह से सिम लगाओगे। मैं एक ही सिम लगाऊंगा और दोनों सिम की सेटिंग आपको बता दूंगा। तो यहाँ पे सिम मैंने लगा लिया है और सिम लगाने के बाद आपको इस तरह से इसको अंदर की तरफ लगा देना है। अब जब सिम लगाओगे तो अगर पासवर्ड लगा होगा तो पासवर्ड डालने के लिए बोला जाएगा, तो आप डाल दीजिएगा, सिम का पिन होता है वो, और नहीं तो आप इस तरह से मोबाइल के सेटिंग पे क्लिक कर लोगे, जहाँ भी सेटिंग आइकन होगा क्लिक कर लोगे। अब इसके बाद आपको नेटवर्क एंड इंटरनेट का ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर टाइप कर लोगे। अब यहाँ पे SIM card and mobile network की सेटिंग करेंगे तो यहाँ पे आप टाइप करोगे और यहाँ से मोबाइल डेटा होता है तो मोबाइल डेटा आप ऑन ऑफ यहाँ से कर सकते हैं। अब देखो यहाँ पे प्रेफर्ड सिम होता है, तो प्रेफर्ड सिम की बाद में सेटिंग करेंगे। यहाँ पे आपको सिम का ऑप्शन दिख जाता है। तो देखो मैंने यहाँ पे एक ही सिम लगाया हुआ है, इसलिए मेरे मोबाइल में यहाँ पे एक सिम का ऑप्शन दिख रहा होगा, ये वाला, और ये वाला डिजेबल होगा। तो जैसा मैं इस पे करूँगा सेटिंग वैसा ही आप इस पे कर लीजिएगा। तो इस पे मैं क्लिक कर लेता हूँ एक सिम की सेटिंग के लिए। अब देखो बहुत सारे लोग सिम निकाल करके रखते हैं, तो यहाँ से सिम को आप बंद भी कर सकते हो, मतलब इसी में लगा करके आप बंद करके रख सकते हो सिम को, और या फिर इनेबल कर सकते हो। इनेबल करोगे तो यहाँ पे सिम नेम आता है, तो सिम नेम में आप कुछ भी डाल सकते हो, जैसे आपका कोई नेम आप स्पेशल भी अपना डाल सकते हो, करियर नेम होता है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इससे आपका नेटवर्क सेटिंग पे कोई असर नहीं पड़ता है। कलर, नेम, नंबर, अब कलर भी आप नॉर्मली कोई सेलेक्ट कर लो अपनी मन पसंदीदा, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और नंबर आप चाहो तो इस नंबर को हटा करके कोई और नंबर सेट कर दो, या फिर इसको मत छेड़ो, कोई कोई भी दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे रोमिंग का ऑप्शन होता है, रोमिंग का ऑप्शन को आपको इनेबल कर देना है, क्योंकि अगर इनेबल नहीं होगा तो कभी-कभी ऐसा होता है कि आउट साइड में, यानी कि जब आप अपने नेटवर्क क्षेत्र से थोड़े से बाहर होते हो तो वहाँ पे इंटरनेट आपका काम नहीं करता है, तो इसको आप इनेबल कर दीजिएगा। अब इसके बाद ऐप डेटा यूजेज होता है, तो डेटा यूजेज की सेटिंग की वीडियो अलग से बना रखी है, जिसमें मैंने मोबाइल डेटा लिमिट वगैरह बता रखी है, डेली डेटा लिमिट, तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा। प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप में आपको यहाँ पे फाइव जी सेलेक्ट करके रखना है, ऊपर वाला सेलेक्ट करके रखना है आपको, और यहाँ पे ऑटोमेटिकली सेलेक्ट नेटवर्क को रहने देना है। और इसके बाद यहाँ पे चूज नेटवर्क को भी छेड़छाड़ नहीं करना। एक्सेस पॉइंट नेम होता है तो आप चाहो तो एक बार इसको एपीएन को रीसेट कर लेना, ठीक है। इसके बाद नीचे में वाईफाई कॉलिंग होती है, तो वाईफाई कॉलिंग को आपको यहाँ पे इनेबल कर लेना है। और इससे होता क्या है कि जब आप इनेबल कर लेते हो तो वाईफाई से अगर कनेक्टेड होते हो तो आपका कॉल का जो इंटरफेस होता है वो वाईफाई के थ्रू होता है, तो कॉल का भी क्वालिटी काफ़ी अच्छी हो जाती है। और करियर वीडियो कॉलिंग के ऑप्शन को इनेबल करके रखिएगा, वरना आपका डायरेक्ट कॉल वीडियो कॉल का ऑप्शन नहीं आता है। तो इसको आप इनेबल कर दोगे, अब यहाँ पे आप बैक कर लोगे। इसी तरह से आप इस पर भी कर लीजिएगा। जब दो सिम आप लगाओगे तो आपसे पूछा जाता है कि मोबाइल डेटा के लिए आप कौन सा सिम इस्तेमाल करना चाहते हो, तो जिससे मोबाइल डेटा का रिचार्ज आपने करा रखा है उस सिम को आप टैप करके सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो मेरा चूँकि एक ही सिम लगा हुआ है तो यही वाला सिम सेलेक्टेड आ रहा है। फ़ोन कॉल के लिए आप ऑलवेज ऑफ कर सकते हो या फिर किसी एक सिम को सेलेक्ट ही कर देना, क्योंकि इससे क्या होता है गूगल से बोलोगे ना कि आप कॉल करो इस नंबर पे या इस पर्सन को, तो कॉल कर देता है। और एसएमएस के लिए भी आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। यानी कि आप यहाँ पे दो सिम होता है तो ऑप्शन बोला जाता है कि कौन से कौन से सिम से आप करना चाहते हो, डिफ़ॉल्ट यानी कि डायरेक्ट करोगे तो उसी सिम से जाएगा, तो आप ऐसा कर लीजिएगा यहाँ पे। तो इतनी सी सेटिंग होती है इसकी मोबाइल डेटा और सिम कार्ड की। ओके, बाकी आप जब भी यहाँ पे चाहो मोबाइल डेटा यहाँ से ऑन करो और यहाँ से ऑफ करो। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।